डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है, Veer Savarkar की 141वीं जयंती। हर साल 28 मई को स्वतंत्रता सेनानी विनायक दामोदर सावरकर की जयंती मनाई जाती है। Veer Savarkar एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, राजनीतिज्ञ, वकील और लेखक थे। इन्हें स्वतंत्र Veer Savarkar के नाम से भी जाना जाता है। इनका जन्म 28 मई अठारह को महाराष्ट्र के नासिक जिले के भागुर ग्राम में हुआ था। स्वतंत्रता संग्राम में विनायक दामोदर सावरकर की भूमिका तथा योगदान। Veer Savarkar इंडिया हाउस नामक राष्ट्रवादी संस्था से जुड़े थे। इन्होंने अभिनव भारत और फ्री इंडिया सोसाइटी की स्थापना भी की थी। बता दें कि वर्ष 1911 में ब्रिटिश सरकार ने सावरकर को 50 वर्ष के कठोर कारावास की सजा सुनाई थी और उन्हें अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित काला पानी जेल में डाल दिया गया, लेकिन वर्ष 1921 में उन्हें रिहा कर दिया गया। गौरतलब है कि वर्ष 1923 में इन्होंने हिंदुत्व शब्द की व्याख्या की, साथ ही कहा कि भारत केवल उन्हीं लोगों का है जो इसे पितृभूमि और पवित्र भूमि मानते हैं। इन्होंने वर्ष 1937 से 1943 तक हिंदू महासभा के अध्यक्ष के रूप में कार्य भी किया था। Veer Savarkar ने the history of the war of Indian independence नामक एक पुस्तक लिखी। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि MPPSC प्रीलिम्स एग्जाम नजदीक आ रहा है और इसके लिए MPPSC target current affairs revision series चलाई जा रही है। इस प्रोग्राम को आप दृष्टि पीसीएस चैनल पर देख सकते हैं। प्रोग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। Veer Savarkar के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इनका जन्म 28 मई अठारह को महाराष्ट्र के नासिक जिले में हुआ था। दो, इन्होंने the history of the war of Indian independence नामक एक पुस्तक लिखी। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।